हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। आज का जो विषय हम लेकर के आए हैं वो अपने पुरुषों के लिए है, मित्रों के लिए है, मेल मेंबर्स के लिए है। शादी योग्य अवस्था आने के बाद भी अगर आपका विवाह नहीं हो रहा है, आप लड़के हैं, तो आज लड़कों के लिए हम एक खास प्रयोग लेकर के आए हैं, जल्दी शादी वाला ब्रह्मास्त्र। जन्मांक में किसी भी प्रकार का योग हो, लेकिन कुंवारा योग ना हो, कुंवारी योग ना हो। कुंवारियों के लिए तो हमने पहले ब्रह्मास्त्र बता दिया है, लेकिन अब ज्यादा लेट नहीं करेंगे, अपने पुरुषों के लिए भी आज हम ब्रह्मास्त्र लेकर आए हैं। विवाह योग्य अवस्था के बाद यदि आपकी शादी नहीं हो रही है या बार-बार सगाई होके टूट जा रहा है, बहुत कोशिशों के बाद भी यथा योग्य बहू नहीं मिल रही है, तो आज का ब्रह्मास्त्र सिर्फ आपके लिए है। कुंडली के कुछ योगों पर भी हम चर्चा करेंगे जो बताता है कि आपके द्वारा किए गए उपाय, जो आप जल्दी शादी के लिए उपाय कर रहे हैं या महिलाएं करती हैं अपने पुत्रों के लिए कि जल्दी से बहू आ जाए, भले आने के बाद उसकी छाती पे मूंग दलें, लेकिन पहले तो हा हा करके जरूरत रहती कि नहीं नहीं बहू चाहिए, बहू चाहिए, बहू चाहिए। और एक माँ के लिए सबसे सकारात्मक और सबसे नकारात्मक क्षण यही होता है। वंश वृद्धि, पुत्र का विवाह होना, बहू का आगमन, घर का बसना, घर का आगे बढ़ना बहुत खुशी का क्षण होता है। लेकिन जब बहू आ जाती है और उसके पुत्र पर, ध्यान दीजिएगा, उसके पुत्र पर एकाधिकार करने लगती है, तो एक मां का बिलबिलाना बट ऑब्वियस है, बहुत नेचुरल है, बहुत सात्विक है। शब्दों पर आएंगे मजा आएगा, बहुत सात्विक है ये, ये भाव आना। लेकिन ये भाव जब विकृत हो जाता है, तब मामला गड़बड़ हो जाता है। बहरहाल पहले ज़्यादा लंबा समय नहीं लूँगा आप लोगों का, भूमिका हमने बहुत अच्छा बांध दिया है। तो आज हर उस लड़के के लिए एक ब्रह्मास्त्र उसके इस एस्ट्रो फ्रेंड की तरफ से जो शादी के योग्य है बट शादी नहीं हो रही है। खैर, तिथि ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि, चंद्रमा मीन राशि में, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का स्वामी शनि और शनि की दशा में आज का सूर्योदय। योग है आज का आयुष्मान, तदनुसार दिनांक 8 जून दिन शुक्रवार। ये महा शुभ दिन है। आज के दिन का वर्णन ग्रहों के अनुसार क्या है सामने है आपके। पहले राहु काल हम बता देते हैं, सुबह दस बजकर तीस मिनट से लेकर के दोपहर बजे, दोपहर बजे कह रहे हैं, दोपहर बारह बजे तक, दोपहर बारह बजे तक राहु काल का समय रहेगा। इसमें कोई भी नए और शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। इस बीच में काम अगर शुरू कर देते हैं तो काम परिणाम तक नहीं पहुंचता, ऐसी मान्यताएं हैं। गोलिक काल सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक जो चाहे कर सकते हैं। हर एक काम आपके बनते जाते हैं, हर एक कदम पर आपको शुभता मिलती जाती है। सूर्य बुध वृषभ राशि में, शुक्र मिथुन में, राहु कर्क में, बृहस्पति तुला में, धनु का शनि और मंगल केतु, मंगल केतु मकर राशि में, चंद्रमा मीन राशि में। चलिए शुरुआत करते हैं आज के राशिफल का और सबसे पहले बताते हैं मेष वालों के लिए कि आज का दिन आपका कैसा जाएगा। मेष राशि वालों के लिए आज के दिन आर्थिक संपन्नता महसूस होगी, नए काम आपके बनेंगे, पति पत्नी के बीच आज बेहतर तालमेल रहेगा, यात्रा लाभदायक रहेगी, व्यापारिक दृष्टिकोण से शुभता प्राप्त होगी, मां के स्वास्थ्य पर चला आ रहा खर्च कम होगा, अचल संपत्ति के विवाद से मुक्ति मिलेगी। पुराने किसी केस में आज आपको जीत मिल सकती है। नई नौकरी का प्रयास सफल होगा। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य प्रतिशत इकसठ, इकसठ। वृषभ राशि, एक किसी बच्चे ने लिखा था कि आप वृषभ राशि वालों का बहुत कम बताते हैं। अब देखिए ग्रह सामने होते हैं, कुंडली खुली होती मेरे सामने, जो जो भाव तात्कालिक रूप से आता है आपके भाग्य से, प्राकृतिक रूप से बस निकल जाता है, नहीं तो पूरा दिन भी कम है गोचर बताने के लिए।
वृषभ राशि वालों के लिए सूर्य बुध का आपकी राशि में रहना आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा। आज नई नौकरी का प्रयास सफल हो जाएगा। विद्यार्थीगण शिक्षा में विशेष मन लगाएंगे। कहीं नई जगह पे एडमिशन आज हो जाएगा। पिता के साथ कुछ मनमुटाव की स्थिति आ सकती है आज। मां का स्वास्थ्य आज प्रभावित होगा, होगा मतलब सावधानी बरतनी है। प्रेम संबंधों के मामले में आज का दिन आपके लिए लकी रहेगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 50। मिथुन राशि, राशि में शुक्र की उपस्थिति और दोनों तरफ क्रूर ग्रहों का रहना आज खुद से आपको जूझना पड़ सकता है। कोई बहुत बड़ी समस्या आपको उलझा सकती है, परेशान कर सकती है। किसी मित्र से आज धोखे की संभावना बहुत प्रबल हो रही है। कार्यक्षेत्र में बॉस के साथ आप उलझ जाएंगे, जिसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। एक मजबूत लेवल आपका आपको प्राप्त हो जाएगा। आज मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा मजबूती का लेवल जो हमने बताया, जूझने के अर्थ में बताया कि आप जूझते हुए दिखेंगे लोगों को। आज रुपए पैसे के लेन देन में भी आपको बहुत सावधान होना है। शादी का मैटर आज बातचीत ना करिएगा तो ठीक रहेगा। हरा रंग आपके लिए शुभ है और चौंसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, कला और मनोरंजन क्षेत्र में आपकी ख्याति अर्जित होती दिखाई देगी। कोई विशेष मित्र आपकी मदद को आगे आएगा। हो सकता है कि आप आज के दिन कुछ बहुत बड़ा निर्णय ले लें। परिवार में भी थोड़े संघर्ष करते हुए दिखाई देंगे आज। पश्चिम दिशा की यात्रा आपके लिए आज कष्टप्रद हो सकती है। रुपए पैसे के लेन देन में सावधान रहिएगा, चीट किए जा सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, आज गुस्से में, तैश में कुछ गड़बड़ कर सकते हैं।
हो सकता है कि स्वास्थ्य में आज कुछ हल्का महसूस करें आप, ब्लड प्रेशर या फिर हाइपरटेंशन वगैरह की शिकायत आपको परेशान कर सकती है। आज सिंह राशि वालों के लिए, विद्यार्थियों के लिए बड़े निर्णय सही साबित होंगे। कोई मित्र आपकी मदद को आगे आ जाएगा। वाहन से आज खुद चला करके यात्रा ना करें तो ठीक रहेगा। सिंह राशि के लिए गुलाबी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य। कन्या राशि, आज कन्या राशि वालों के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। आज सिंह राशि, कन्या राशि वालों के लिए अचल संपत्ति की प्राप्ति का दिन है। धन की स्थिति आज मजबूत रहेगी आपकी। किसी महिला मित्र की मदद से कोई बहुत बड़ा काम आपका आज बन जाएगा। आज कन्या राशि वालों के लिए आत्मविश्लेषण का भी दिन है। निर्णय आपके लिए आज सही साबित होंगे जो आपने कल ले लिए थे। नौकरी में परिवर्तन देख लीजिए, बहुत सोच समझ कर करिएगा। आज मोहब्बत के मामले में सावधान रहिएगा। शुभ रंग लाल, भाग प्रतिशत साठ। तुला राशि, विद्यार्थी आज विशेष रूप से शिक्षा में मन लगाएं। आज आपका मन बहुत ज्यादा भटक सकता है। तुला राशि वालों के लिए कहीं साइन करने में सावधान रहने का दिन है। विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। आज तुला राशि वालों के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से मजबूत दिन है। माता पिता का साथ आपके साथ रहेगा। जितना हो सके आज बर्डन ना लें, बहुत लाइट रहें। बड़े हैवी काम आज टाल दीजिएगा कल पर। अच्छा, बाहर का खाना भी अवॉइड कर लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा उठापटक होगा, लेकिन शाम तक मामला सुलझ जाएगा। पीला रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, आज किसी बहुत पुराने मित्र से भेंट वार्ता हो सकती है। आपके कामों की सराहना मिलेगी। बड़े व्यापार की तरफ कदम बढ़ जाएगा।
आज आपका दुश्मन आपसे डरा डरा सा लगेगा। आज वो पास जरा जरा से आएंगे। मतलब प्यार का आज पेंग आप बढ़ा सकते हैं, आगे लेके जा सकते हैं। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए विलक्षण दिन है। काला रंग शुभ, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। आपके एस्ट्रो फ्रेंड की भी राशि वृश्चिक है। Moon sign not sun sign. धनुराशि, कला और मनोरंजन के क्षेत्र के आज लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए धनु राशि वाली आज बम बम दिन है। बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ लगेगा। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए भी बम बम है। आज बड़ा पद प्रतिष्ठा मिल सकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज देखा जाए तो मजबूत पलड़ा आप महसूस करेंगे। आर्थिक रूप से आपको संपन्नता हासिल होगी, आपका व्यापार बढ़ेगा, प्रसिद्धि मिलेगी। आज धनु राशि वाली महिलाएं सावधान रहें, लांछन लग सकता है। कोई अनवांटेड रूप में आपकी तरफ बढ़ रहा, आप नहीं चाहती बढ़ रहा, आप उसको रोकें, तब ठीक रहेगा मामला। खुद आज ड्राइव ना करें तो ठीक है। लेन देन में सावधान रहें, खुद को सतर्क रखें। पीला रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, आज पति पत्नी के बीच कुछ स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में रहेगी। ये वाक्य आप सुनते हैं ना समाचारों में, कर्फ्यू लगती है, स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में है। मकर राशि वाले आज सावधान दो चीजों में रहें। एक तो कोई बाहरी धोखा दे देगा, किसे आपको कितना करीब लाना है, कौन है आपके सामने, उसे कितना करीब लाना है, ये अध्ययन कर लीजिएगा। मीडिया से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आप, आप नजर आएंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से एक मजबूत दिन कहा जाएगा। आपके निर्णय आपके काम आएंगे कि हाँ आपने सही निर्णय लिया था। पार्टनरशिप में आज दिक्कत आ सकती है मकर राशि वालों के लिए, जैसा दाम्पत्य जीवन के मामले में भी हमने कहा था। प्रेम मोहब्बत का स्थिति तो ठीक ठाक रहेगा, बाकी अन्य मामलों में जैसे अचल संपत्ति है, स्वास्थ्य है, इस पर फोकस ज़्यादा करेंगे तो बेहतर रहेगा। लाल रंग शुभ, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य। कुंभ राशि, अपनी सीक्रेसी आज उजागर ना करिएगा, चीट हो सकते हैं। आज कुंभ राशि वालों के लिए गुस्से पे नियंत्रण रखने का दिन है। अपनी वाहन को उधार न दें, वाहन से आज लंबी यात्रा ना करें, बाहर का खाना भी अवॉइड करें।
विद्यार्थीगण शिक्षा में ज्यादा फोकस करें, ध्यान दीजिएगा, ध्यान भटक रहा है। कुंभ राशि वाले खास तौर पर आज चोट चपेट से सावधान रहें, मामला गड़बड़ लग रहा है। माता-पिता के स्वास्थ्य पर चला रहा खर्च आज कम होगा। संपत्ति के वृद्धि के संकेत अच्छे हैं। ग्ले, ग्रे कलर शुभ, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन। आज मीन राशि वाले जितने भी बच्चे हैं, बच्चे जितने भी हैं, आज सब मन लगाकर पढ़ें और खूब खुश रहें। मेंटली डिस्टर्ब होने का दिन है। आज कोई रिजल्ट आपके अगेंस्ट आ सकता है, इसलिए आज ही हम आपको आगाह कर रहे हैं। कोई भी एग्जाम आपने दिया होगा तो रिजल्ट मनोनुकूल नहीं आएगा। शादी तय हो सकती है, पति पत्नी के बीच संबंध मधुर रहेंगे, स्थितियां आज आपके पक्ष में रहेंगी, मजबूती आपके साथ रहेगी। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत साठ। बढ़ते हैं आगे, लेकिन बता दें बस थोड़ी ही देर में जानेंगे क्या आज की सक्सेस की, जो आज के पूरे दिन को आपके खास बनाएगी। आज का भाग्याक्षर और आज का ब्रह्मास्त्र कुंवारों के लिए, जो लड़के शादी के योग्य हैं लेकिन शादी नहीं हो रही, तो उनके लिए आज का ब्रह्मास्त्र बहुत रोचक सा शोध के साथ। लेकिन पहले भाग्याक्षर। मेष का अक्षर वृषभ चा, मिथुन व अक्षर, कर्क सा, सिंह या अक्षर, कन्या रा, तुला छ अक्षर, वृश्चिक पा, धनु ख अक्षर, मकर ध, कुंभ झ अक्षर, मीन ज्ञानी वाला ज्ञा। यही आपको लिखना है सादे लाल रंग के कागज पर और लिखकर अपनी पॉकेट में रख लेना है और पूरे दिन अपने साथ रखना है, मजबूती आएगी। बात कर लेते हैं आज के सक्सेस की की। तीन बार अपने उल्टे हाथ में पानी लें, फिर उसे घर के बाहर फेंक दें। बस इतना सा करना है और आज के दिन का रसास्वादन करिएगा, बड़ा मीठा सा लगेगा। आज का दिन बहुत मधुर दिन। एक बाबा जी कहा करते थे, मधुर मधुर नाम हरि हरि ओम। चलिए अब बिना विलंब के हम बताते हैं आज का ब्रह्मास्त्र।
लड़कों के लिए आज का ब्रह्मास्त्र, कैसे शीघ्र विवाह के योग बने, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। नोट करिएगा आपकी स्क्रीन पर आज का ब्रह्मास्त्र। एक केले का पत्ता लीजिए, छोटा सा टुकड़ा, बहुत बड़ा लेने की आवश्यकता नहीं है, लेकर धुल लीजिए और एक कटोरी में चीनी और गुलाब जल दो दो तीन तीन चुटकी, मतलब चीनी का घोल लेना है कटोरी में, उसमें थोड़ा सा इत्र मिला दीजिएगा और इसे केले के पत्ते पर इसी से अपने अंगूठे से, शुक्र से, ओम शुंग, शा पे छोटा ऊ की मात्रा, ऊपर बिंदी, सात बार लिखना है उसी टुकड़े पर केले के पत्ते के। फिर ले जाकर शिवालय में कहीं रख दीजिएगा। ग्यारह शुक्रवार लगातार बिना नागा करना है, मतलब बिना रुके करना है ग्यारह शुक्रवार। यह करने के बाद रिजल्ट बिचवे में आ जाएगा, नहीं तो लास्ट में आ जाएगा। जरूर आपको फायदा होगा। बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबकी इस दिव्य प्यार के लिए। और उम्मीद करते हैं कि आज पूरी तरह से आप लोग खुशी के साथ, प्रसन्नता के साथ अपना जीवन जिएंगे। आपका ये एस्ट्रो फ्रेंड हमेशा आप लोगों के साथ रहेगा। उम्मीद थी कि आज आठ जून के दिन हम लोग एक मिलियन हो जाएंगे, लेकिन हर बार उम्मीदें पूरी नहीं होती हैं, तो थोड़ा विलंब से ही सही, लेकिन प्यार तो आप लोग का हमें मिल ही रहा है। इस प्यार की संजीवनी को यूं ही बनाए रखिएगा और अपने इस दोस्त को दुआओं में याद रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आज हमारा जन्मदिवस है, इसमें जितने भी बड़े लोग हैं हमारे सामने, उन सबको हम सादर प्रणाम करते हैं। आप लोगों के आशीर्वाद की हमें हमेशा आवश्यकता रहेगी और आप लोग पिता तुल्य हैं, पिता के रूप में आप हमें हमेशा आशीर्वाद देते रहिएगा, चरणों में स्थान देते रहिएगा। और जो हमारे समकक्षीय मित्रगण हैं उन सबको बहुत प्यारा सा प्यार कि अपना प्यार हमारे साथ बनाए रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। राधा रानी आप लोग को हमेशा खुश रखें, प्रसन्न रखें। Keep smiling, keep rocking, take care, have a nice day. Shri Radhe. हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।